आप देख रहे हैं NATION LIVE, हर पल आपके साथ।
इंडियन प्रीमियर लीग का अड़तीसवां मुकाबला किंग्स इलेवन पंजाब और दिल्ली कैपिटल्स के बीच आज खेला जाएगा। गत चैंपियन मुंबई इंडियंस के खिलाफ रोमांचक मुकाबले में जीत से किंग्स इलेवन पंजाब का मनोबल बड़ा होगा, लेकिन अब तक निरंतर प्रदर्शन करने में नाकाम रही इस टीम की राह अब आसान नहीं होगी, क्योंकि मंगलवार को इंडियन प्रीमियर लीग के अपने अगले मैच में उसे अंक तालिका में शीर्ष पर चल रही दिल्ली कैपिटल से भिड़ना है। सत्र की शुरुआत में दो बेहद करीबी मैच गंवाने के बाद किंग्स इलेवन की टीम पिछले दो मैचों में वांछित नतीजे हासिल करने में कामयाब रही है। वहीं किंग्स इलेवन पंजाब में डेथ ओवरों की गेंदबाजी ग्लेन मैक्सवेल की खराब फॉर्म और कमजोर मध्यक्रम टीम चिंता का विषय है, जिसे प्लेऑफ में जगह बनाने के लिए बाकी बचे पांच मैच जीतने होंगे। टूर्नामेंट में शीर्ष दो स्कोर सलामी बल्लेबाज राहुल और मयंक अग्रवाल की मौजूदगी के बावजूद टीम को जीत हासिल करने के लिए जूझना पड़ा है। क्रिस गेल की सफल वापसी से हालांकि सलामी बल्लेबाजों के ऊपर से दबाव कम हुआ है, विशेषकर राहुल अब अधिक खुलकर खेल सकते हैं। वहीं निकोलस पूरन दिखा चुके हैं कि वह क्या करने में सक्षम है, लेकिन उन्होंने अब तक टीम को जीत दिलाने वाली पारी नहीं खेली है। बल्लेबाज के रूप में मैक्सवेल पर दबाव बढ़ रहा है, लेकिन वह उपयोगी स्पिनर साबित हो रहे हैं। वहीं दिल्ली कैपिटल्स टीम मौजूदा टूर्नामेंट में अब तक सबसे सफल टीम रही है और शनिवार रात चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ करीबी मैच में जीत से उसका मनोबल बड़ा होगा। पृथ्वी शॉ कुछ मैचों में खाता खोलने में नाकाम रहने के बाद बड़ी पारी खेलने को बेताब होंगे, जबकि शिखर धवन फॉर्म में वापसी कर चुके हैं। दिल्ली की टीम नौ मैचों में से सात में जीत अपनी दर्ज कर चुकी है, तो वहीं अक्षर पटेल ने गेंद के अलावा बल्ले से भी अपनी उपयोगिता साबित की है। चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ उन्होंने रविंद्र जडेजा के मैच में अंतिम ओवर में तीन छक्के जड़कर दिल्ली को जीत दिलाई। उम्दा गेंदबाजी क्रम के साथ दिल्ली की टीम ने दिखाया है कि वो कम स्कोर का बचाव करने में भी सक्षम है। चोटिल ऋषभ पंत की गैर मौजूदगी में खेल रहे अजिंक्य रहाणे के पास प्रभाव छोड़ने के लिए अधिक समय नहीं बचा है। दोनों टीम के बीच पिछला मैच सुपर ओवर में खींचा था और दिल्ली से अधिक पंजाब की टीम उम्मीद कर रही होगी कि दोबारा ऐसा नहीं होगा।